तो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं dabur india के बारे में। अब इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि dabur india के आगे के हमारे लिए क्या टारगेट्स हो सकते हैं और साथ ही साथ हम जानेंगे कि जो इसका dividend जो अभी अनाउंस हुआ था उसकी पेमेंट की डेट कब होने वाली है, यानी आपको किस डेट को dividend का जो पैसा है वो रिसीव होगा आपके अकाउंट में। तो चलते हैं, सबसे पहले टेक्निकल लेवल्स देख लेते हैं कि हमें टेक्निकल लेवल्स आगे क्या देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, मैंने डेली टाइम फ्रेम का चार्ट खोल रखा है, यहाँ पे अभी ये जो स्टॉक है ये फेस कर रहा है थोड़ा सा रेजिस्टेंस। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैं यहाँ से अगर एक लेवल ड्रॉ करूँ तो यहाँ पे जो है एक रेजिस्टेंस स्टॉक ने फेस करा है और फेस करके ये नीचे को आया है। अब ये जो रेजिस्टेंस है ये कितना पुराना रेजिस्टेंस है, ये दो साल एटलीस्ट तीन साल पुराना यहाँ पे ये जब स्टॉक आया था यहाँ से इसने फॉल दिखाया था काफ़ी अच्छा। तो अगेन वही हो रहा है, यहाँ पे जब ये स्टॉक वापसी आया तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। तो आगे के लिए क्या टारगेट्स हो सकते हैं, अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है सिक्स थर्टी वन रुपीज़ के अराउंड, जो नियरेस्ट हमारे लिए सपोर्ट लेवल निकल के आता है, यानी अगर ये और नीचे को ब्रेक करता है तो हमें यहाँ पे जो पहला सपोर्ट है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप देख रहे हो फाइव एटी नाइन रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक डाउन साइड में आ सकता है और यहाँ से आके फिर दोबारा ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है ये स्टॉक। तो नीचे का लेवल तो आपको समझ आ गया कि नीचे का लेवल जो है वो यहाँ पे हमें फाइव एटी नाइन तक का हो सकता है। और अगर और पास का सपोर्ट देख रहे हो तो एक सपोर्ट ये भी निकल के आता है आपका सिक्स हंड्रेड एंड थर्टीन रुपीज़ का। अब अपसाइड के लिए देख लेते हैं हम, तो अपसाइड के लिए तो यहाँ पे पोटेंशियल आपको तभी देखने को मिलेगा जब ये इस वाले जो जोन को ब्रेक कर पाएगा। आप सिक्स फिफ्टी एट का जो ये लेवल है इसको आप देख रहे हो, जब ये इसको ब्रेक कर पाएगा उसी के बाद यहाँ पे हमें एक अच्छी रैली देखने को मिलेगी। और ब्रेकआउट भी यहाँ पे ऐसा होना चाहिए कि जब ये इसने यहाँ से इसको ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद ये सीधा सीधा ऊपर भाग जाएगा तो आपको वहाँ पे उसको कैप्चर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको वेट करना है कि जब ये ब्रेकआउट देके जब ये नीचे आएगा, इसको यहाँ पे सस्टेन करेगा। ऐसा नहीं कि हो सकता है कि आप यहाँ पे ऊपर तक आए और यहाँ पे आके आप कहीं बाय कर लो और फिर ये यहाँ से नीचे सीधा ब्रेक होता हुआ चला जाए। तो यहाँ पे जब आके जब ये सस्टेन करने लग जाए इस पॉइंट के आसपास, तब यहाँ पे आप फ्रेश एंट्रीज बना सकते हो और फिर यहाँ पे हमें एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त हो सकती है। बस ये है कि कंडीशन ये है कि ये सिक्स फिफ्टी एट का जो लेवल है ये इसको अपने क्रॉस कर पाए। अब ये तो हो गए जो लेवल्स मैंने आपको बता दिए। इसके बाद बात कर लेते हैं कि, अ, dividend कब मिलने वाला है। तो यहाँ पे हम dividend देखें तो dividend जो अनाउंस हुआ था वो हुआ था सेकेंड मई को। सेकेंड मई को जब ये dividend अनाउंस हुआ था तो इसकी एक्स डेट निकल कर आई थी नाइनटीन जुलाई की, यानी अभी रिसेंटली इसकी एक्स डेट गई है। और इसमें जो dividend अनाउंस हुआ था वो हुआ था two point seven five rupees per share का। तो अब इस dividend की, तो अब इस dividend की पेमेंट की डेट क्या होने वाली है, तो अभी इसकी जो पेमेंट की डेट निकल कर आ रही है वो निकल के आ रही है सेवन सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर की। और ये पेमेंट की डेट अपडेट भी हो चुकी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो पेमेंट की डेट है वो दिखा रहा है सेवन सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर की, और जो अमाउंट है यहाँ पे है टू पॉइंट सेवन फाइव का वही जो था, और उसके बाद जो एक्स डेट थी वो थी नाइनटीन जुलाई की, ठीक है। तो आपको सेवन सितंबर तक वेट करना पड़ेगा अपने डिविडेंड्स के लिए, उसके बाद ये अकाउंट में आपके क्रेडिट हो जाएंगे। तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी, और अगर किसी भी और स्टॉक को लेके आपकी क्वेरी है तो कमेंट जरूर कर देना और मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।